नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं पूनम सिंह रेसिपी और मैं पूनम आज बना रही हूँ यूपी का फ़ेमस मटर का निमोना। तो उसके लिए हम 250 ग्राम फ्रेश मटर ले लिए हैं और साथ में हम ले लिए हैं फ्रेश धनिया का, हरा धनिया का दाना। सूखा धनिया इसमें नहीं पड़ता है। और हम आठ दस हर कलियाँ लहसुन का ले लिए हैं, एक इंच का टुकड़ा अदरक और तीन हरी मिर्च को हम तोड़ कर रख लिए हैं। और उसी में डालने के लिए हम ले लिए हैं, देखिए, टमाटर एक हम काट लिए हैं, रफली ही काटे हैं, जीरा ले लिए हैं तड़का के लिए, हल्दी और ये है हींग पाउडर और ये है गरम मसाला पाउडर। तो सब हम निमोना में डालेंगे। और ये है आलू आलू कच्चा आलू हमको भुजिया भी बनाना था तो भुजिया के लिए काटे थे तो फ्राई भी कर दिए थे तो उसी में से हम निकाल लिए थे। तो देखिए अब हम सारा पीस लेंगे मसाला। अच्छी तरह से इसे चिकना हम पेस्ट बनाएँगे और कोई मसाला नहीं डालना है क्योंकि हमको इसमें हरा धनिया का ही स्वाद पता चलना चाहिए इसमें। तो केवल वही हम पीस रहे हैं अदरक, लहसुन, मिर्च के साथ। तो देखिए कितना अच्छा पेस्ट तैयार हो गया है। अब हम थोड़ा सा मटर निकाल लेंगे ऊपर से डालने के लिए निमोना में और बाकी मटर को हम दरदरा पीस लेंगे। बिल्कुल चिकना नहीं करना है, नहीं तो निमोना बहुत गाढ़ा गाढ़ा दिखेगा तो हम उसको चिकन दरदरा ही पीसेंगे। मसाला हम सब निकाल लिए, अब इसी में हम उसी जार में पीस लेंगे मटर को। और तो देखिए मटर को भी हम पीस लिए हैं। अब हम कढ़ाई गर्म करेंगे और इसमें आलू को थोड़ा सा और हम फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन तक। तेल पहले से ही कढ़ाई में था, जो हम भुजिया बनाए हुए थे उसी में हम बना रहे हैं। तो आप लोग माइंड नहीं कीजिएगा कि गंदा कढ़ाई है। और देखिए कि हम इसको फ्राई कर रहे हैं। इसमें हल्दी भी हम डाले थे, हमको बाद में ध्यान आया कि तो निमोना के लिए भी हम इसमें आलू काटे थे तो उसमें हाफ़ फ्राई हुआ था तो हम थोड़ा सा निकाल लिए थे कि आखिर इसे भी तो फ्राई ही करना है। तो देखिए इसको हम निकाल लिए फ्राई करके और इसी में हम डालेंगे जीरा का तड़का। एक चम्मच हम जीरा ले लिए हैं और इसी में डाल देंगे हींग, पिंच भर हींग है ये, हींग मटर में ज़रूरी है। और दो तीन लाल मिर्च हम टुकड़ा करके डाल दिए हैं और इसमें डाल देंगे सारा मसाला, हरा धनिया वाला जो हम पीसे थे मसाला। इसमें हरा धनिया का पत्ता नहीं पड़ता है क्योंकि फ्लेवर चाहिए हरा धनिया के दाना का ही, आप चाहें तो डाल सकते हैं। और इसको हम भूनेंगे। हल्दी भी हम बहुत थोड़ा सा डालेंगे, आधा चम्मच से भी कम, क्योंकि निमोना है तो इसे हरा कलर में ही पता चलना चाहिए। तो एकदम बिल्कुल ज़रा सा हम डाले हैं, आप चाहें तो लाल मिर्च डाल सकते हैं, लेकिन पाउडर ये देखिए हम डाल दिए इसमें मटर। इसको मटर हम इसलिए मसाला भुनने के बाद भूले, भुने ताकि ये इसका हरा, हरा जो ग्रीन कलर है वो ख़त्म नहीं हो, क्योंकि ग्रीन ग्रीन ही चाहिए कलर। और इसी में हम डाल दिए टमाटर। टमाटर को भी हम मसाला के साथ भून लेंगे अच्छी तरह से। सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे भुना हुआ आलू। देखिए भुना हुआ आलू हम इसमें नमक नहीं डाल रहे हैं क्योंकि आलू में पहले से थोड़ा सा नमक पड़ा हुआ था स्वाद के अनुसार। इस सबको हम बिल्कुल सूखने तक भून लेंगे क्योंकि मसाला में सौंधा टेस्ट आना चाहिए। से ही चला चला कर हम भून लेंगे अच्छी तरह से। और आलू भून गया है, इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। मटर जिनको कोलेस्ट्रॉल हो उनको मटर ज़रूर खाना चाहिए, बहुत ही फ़ायदा करता है ये हरा मटर कोलेस्ट्रॉल वाले को। तो ज़रूर किसी न किसी रूप में आप लोग लेते रहिए। इसी बीच हम डाल दिए सरसों का तेल दो चम्मच। फिर हम उसी कढ़ाई में डाल रहे हैं क्योंकि हमको मटर अभी भुनना है सूखने तक अच्छी तरह। धीरे धीरे आंच पर इसे आप लोग भुनिएगा क्योंकि थोड़ा सा कच्चापन टेस्ट अच्छा नहीं लगता है और तेज़ आंच पर चिपकता है तली में, इसलिए धीरे धीरे आंच पर ही इसे भुनना है बिल्कुल सूखने तक, चलाते रहना है लगातार। तो देखिए हम कैसे पकड़ के कढ़ाई हैंडल को और चला रहे हैं ताकि ये चिपके नहीं। इसी में हम स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक और इसे चलाते हुए हम भूनते रहेंगे। बिल्कुल जब तली छोड़कर एकदम गोला हो जाएगा, इसका डो जैसा हो जाएगा मटर का, तब हम इसमें पानी गर्म करके डालेंगे। ठंडा पानी नहीं डालना है। पानी गर्म करके डालने से जल्दी से उबाल भी आता है और पकता भी है अच्छी तरह से मटर। तो देखिए इसको कैसे हम चला चला कर भुने हैं और बिल्कुल भुन चुका है और बीच में आ गया है कढ़ाई के। आप लोग कैसे बनाते हैं निमोना, कमेंट करके ज़रूर हमको बताइएगा। हो सकता है वैसे हम ना बनाते हैं और हम भी सीख लेंगे। तो देखिए हम डाल दिए इसमें गरम पानी। गरम पानी हम केतली में करके रखे हुए थे पहले से और इसको हम चला चला कर धीरे धीरे पूरा इसको घोल देंगे पानी में ताकि गुलठी नहीं बने। और देखिए हल्दी कम रहने के कारण मटर का ग्रीन कलर बिल्कुल झलक रहा है। ऐसे ही हम चला चला कर पूरा घोल लेंगे मटर के दाना को, पिसा हुआ मटर को।
और इसे उबलने देंगे हम। देखिए अभी भी चलाने पर निकल रहा है नीचे से। तो इसको धीरे धीरे ही थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि एकदम सूख कर ये गोला बन जाता है तो घुलने में थोड़ी दिक्कत होती है, देर भी लगता है। तो देखिए अब घुल चुका है मटर अच्छी तरह से। और इसमें थोड़ा सा और पानी हम डालेंगे क्योंकि उबाल आ रहा है तो थोड़ा सा ये गाढ़ा हो रहा है तो गाढ़ा निमोना अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है। और देखिए कितने अच्छे तरह से उबल रहा है ये। अब इसी में हम डाल देंगे गरम मसाला। गरम मसाला भी हम बिल्कुल कम डालेंगे क्योंकि ज़्यादा मसाला का स्वाद नहीं अच्छा लगता है निमोना में। और इसी बीच हम डाल दिए सारा फ्राई किया हुआ आलू, टमाटर और मटर मसाला में जो हम फ्राई किए थे। और इसको हम चला चला कर फिर थोड़ा सा तीन से चार मिनट तक ढक कर हम उबालेंगे इसे, क्योंकि मटर थोड़ा पकने में टाइम लगता है। निमोना में एकदम पका हुआ मटर ही अच्छा लगता है, जो सीज जाए, गल जाए अच्छी तरह से। और देखिए हम तब तक तड़का भी तैयार कर लेते हैं, घी और जीरा ले लिए हैं। इसको हम तड़का में लगा रहे हैं तो तैयार हो गया है निमोना मेरा। कैसी लग रही है आप लोग को ये रेसिपी ज़रूर हमको कमेंट करके बताइएगा। और ये बहुत अच्छा लगता है चावल के साथ और आलू के भुजिया के साथ। इसी बीच जो लोग नए नए लोग मेरा चैनल देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे हमको सपोर्ट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा। तो देखिए हम सर्व करते हैं खाना के कैसे, खाना के साथ खाते हैं हम लोग। देखिए चावल को हम बोल की सहायता से इसको हम परस दिए हैं, आम का अचार ले लिए हैं, आलू का भुजिया ले लिए हैं और इसी में हम डाल देंगे दाल। हरी मिर्च के साथ बहुत ही लाजवाब लगता है ये, जिसको तीखा पसंद है ऊपर से हरी मिर्च ले सकता है। और देखिए दाल हम कैसे खा रहे हैं, आप लोग को सर्व करके दिखा भी रहे हैं। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अधिक से अधिक मात्रा में शेयर कीजिएगा ताकि अधिकांश लोगों तक मेरी रेसिपी पहुँच सके। और पूरी रेसिपी देखने के लिए, पूरी वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद आप सबका। तो फिर मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। अपने भी खिलाइए, दोस्तों और पड़ोसियों को भी ज़रूर खिलाइए।